जय हिंद प्यारे साथियों। तो यह वीडियो आपके BA fourth semester Hindi minor paper के लिए है। यदि आपका पेपर हो गया है तो आप अपना आंसर की मिला लें। इस पीडीएफ का फर्स्ट पेज नहीं है तो इसमें पेपर का कोड नहीं मालूम है कौन सा है, बट जिसका भी यहाँ पर जो पहला क्वेश्चन है मैच करता है, समझ जाइए वही उनका पेपर कोड होगा। और सभी का क्वेश्चन एक ही रहेगा, बस क्वेश्चन का जो लाइन है इधर उधर रहेगा। तो एम जी के भी वाले स्टूडेंट ध्यान दें और उससे Affiliated college वाले भी स्टूडेंट छात्र छात्राएँ ध्यान दें, अपना आंसर की मिला लें। Minor paper Hindi BA fourth semester, संवैधानिक_स्वरूप_एवं_भाषा_विमर्श के नए क्षेत्र। तो पहला क्वेश्चन इसमें दिया गया है। तो अभी हाल ही में हमने पीडीएफ सेंड किया था, यदि आप उस पीडीएफ को देखे होंगे तो उनमें से लगभग क्वेश्चन आए थे। चलिए, तो निम्नलिखित में से कौन सा कौन भारत में संवैधानिक निकाय नहीं है? कौन संवैधानिक निकाय नहीं है? तो राष्ट्रीय मानवाधिकार, पहला ऑप्शन यहाँ पर इसका सही आंसर है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है, संविधान में हिंदी संघ की राजभाषा के रूप में किस तिथि को स्वीकार किया गया था? संविधान में हिंदी को संघ की राजभाषा के रूप में किस तिथि को स्वीकार किया गया था? तो 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को स्वीकार किया गया था। दूसरा ऑप्शन यहाँ पर सही है। आगे बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन में। तो यहाँ पर क्वेश्चन दिया गया है, संविधान के किस अनुच्छेद के अनुसार संघ की राजभाषा हिंदी और देवनागरी होगी? अनुच्छेद तीन सौ तिरालीस के आई में। निम्न में से किस राज्य भाषा पर नियम उन्नीस सौ छिहत्तर लागू नहीं है? कहाँ पर लागू नहीं है? तमिलनाडु में। कहाँ पर? तमिलनाडु। चौथा ऑप्शन यहाँ पर सही लग रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि संविधान के कुल कितने अनुच्छेद में राजभाषा नीति संबंधी प्रावधान है? नौ। पहला ऑप्शन यहाँ पर सही है। पांडिचेरी की राजभाषा क्या है? पांडिचेरी की राजभाषा फ्रांसीसी है। तीसरा ऑप्शन सही है। आगे क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा दिया गया है, केंद्रीय सरकार के कर्मचारियों को राजभाषा के निम्न में से कौन से पाठ्यक्रम निर्धारित हैं? प्रबोध। तीसरा ऑप्शन यहाँ पर सही है। नेक्स्ट है, अतीत में हो चुकी घटनाएँ किस तकनीक के माध्यम से प्रस्तुत की जाती हैं? तो फ्लैशबैक के माध्यम से प्रस्तुत की जाती हैं। आगे क्वेश्चन हमारा दिया गया है। नेक्स्ट है कि राजभाषा का वार्षिक कार्यक्रम कौन निर्धारित करता है? गृह मंत्रालय द्वारा निर्धारित किया जाता है। दूसरा ऑप्शन यहाँ पर सही है। पटकथा में कितने घटना स्थल होते हैं? असीमित होते हैं। आपके ऊपर डिपेंड करता है, आप कितनी भी जगहों का दृश्य या मतलब कितनी भी जगहों का जो दृश्य होता है कहानी ले सकते हैं, तो आपके ऊपर डिपेंड करता है, यानी बनाने वाले के कहानी के ऊपर डिपेंड करता है। असीमित होते हैं। चौथा ऑप्शन यहाँ पर सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राज्य भाषा की दृष्टि से भारत को कितने क्षेत्रों में बांटा गया है? भारत को तीन क्षेत्रों में बांटा गया है। नेक्स्ट है, पटकथा पट का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? पट का शाब्दिक अर्थ होता है पर्दा। तीसरा ऑप्शन यहाँ पर सही है।
नेक्स्ट दिया गया है, भारत का संविधान कब लागू हुआ था? तो भारत का संविधान यदि आपको ये नहीं पता है तो समझ लीजिए आप एक भारतीय नहीं है। तो भारत का संविधान छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को लागू हुआ था। तीसरा ऑप्शन यहाँ पर सही है। स्क्रीन प्ले का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? स्क्रीन प्ले का शाब्दिक अर्थ होता है पटकथा। हिंदी में से पटकथा कहते हैं, इंग्लिश में स्क्रीन प्ले कहते हैं। तो दूसरा ऑप्शन यहाँ पर सही है। आगे क्वेश्चन बढ़ते हैं। तो एम जी के बी वाले छात्रों को ध्यान दीजिए, छात्र छात्राओं अपना आंसर मिला लीजिए। संवैधानिक_स्वरूप_एवं_भाषा_विमर्श के नए क्षेत्र, minor paper Hindi B A fourth semester. पटकथा का स्वरूप कैसा हो सकता है? तो पटकथा का जो स्वरूप होता है वो फिल्म के रूप में भी होता है, धारावाहिक के रूप में भी होता है और विज्ञापन के लिए भी होता है। यानी आप पर्दे पर भी प्रचार कर सकते हैं विज्ञापन, तो इनमें से सभी आप लगा सकते हैं। तो चौथा ऑप्शन यहाँ पर सही है। पटकथा के पात्रों में पटकथा के पात्रों के बीच संवाद न होने पर क्या कहलाएगा? उसे हम क्या कहेंगे? मूक पट कहेंगे। क्या कहेंगे? मूक पट। तो पहला ऑप्शन यहाँ पर सही है, यानी कि आवाज़ नहीं होगी उसमें। तो पटकथा किसी भी फिल्म की क्या होती है? कहानी होती है। निर्देशक की सहायक चरम सीमा न्यू, तो क्या होती है इनमें से? कहानी होती है। पहला ऑप्शन यहाँ पर सही है। भारत की संपर्क भाषा क्या है? भारत की संपर्क भाषा हिंदी है। दूसरा ऑप्शन यहाँ पर सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। स्टोरी बोर्ड शब्द किसके लिए प्रचलित है? स्टोरी बोर्ड शब्द किसके लिए प्रचलित है? तो इसका राइट आंसर है क्या? स्टोरी बोर्ड शब्द किसके लिए प्रचलित है? स्टोरी बोर्ड शब्द जो है विज्ञापन के लिए प्रचलित है। पहला ऑप्शन यहाँ पर सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा दिया गया है, पठ कथा लेखन के प्रकार हैं क्रमबद्ध तरीका और स्थापित तरीका। तीसरा ऑप्शन एक और दो दोनों सही है। तो भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अनुसार उच्चतम न्यायालय तथा उच्च न्यायालय में सब कार्रवाइयाँ अंग्रेजी भाषा में होंगी? मतलब किस अनुच्छेद के अनुसार? तो अनुच्छेद 348 के अनुसार। चौथा ऑप्शन यहाँ पर सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा दिया गया है कि संविधान की कौन सी अनुसूची में क्षेत्रीय भाषाओं का उल्लेख है? आठवीं अनुसूची में। दूसरा ऑप्शन यहाँ पर सही है। किस राज्य में उर्दू को राजभाषा के रूप में अंगीकार किया गया है? कहाँ पर किया गया है? जम्मू एंड कश्मीर में। चौथा ऑप्शन यहाँ पर सही है। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान में किन अनुच्छेदों में राजभाषा संबंधी प्रावधानों का उल्लेख है? तो अनुच्छेद तीन सौ तिरालीस से तीन सौ इक्यावन। तो ऑप्शन नंबर पहला इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी भा, भाषा संविधान की आठवीं अनुसूची में नहीं है? तो उर्दू है, नेपाली है, कोंकणी है, बट भोजपुरी नहीं है। तो ऑप्शन नंबर चौथा इसका सही आंसर है। नेक्स्ट है, भारतीय संघ की आधिकारिक भाषा के रूप में संविधान द्वारा किसे मान्यता प्राप्त है? हिंदी को। पहला ऑप्शन यहाँ पर सही है। डोंगरी भाषा किस राज्य में बोली जाती है? जम्मू एंड कश्मीर में बोली जाती है। चौथा ऑप्शन यहाँ पर सही है।
तो जो भी आंसर गलत लगे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं उसका आंसर। मातृभाषा में प्राथमिक शिक्षा को किस अनुच्छेद में सुरक्षित किया गया है? मातृभाषा में प्राथमिक शिक्षा को किस अनुच्छेद में सुरक्षित किया गया है? किस अनुच्छेद में सुरक्षित किया गया है? अनुच्छेद 350, ऑप्शन नंबर चौथा यहाँ पर सही है। नेक्स्ट है, मराठी भाषा की लिपि क्या है? मराठी भाषा की लिपि क्या है? तो नागरी है, यानी देवनागरी। तो यहाँ पर नागरी दिया है तो आप कंफ्यूज ना होइए, दूसरा ऑप्शन यहाँ पर सही है। नेक्स्ट है, अरुणाचल प्रदेश की आधिकारिक भाषा क्या है? अरुणाचल प्रदेश की आधिकारिक भाषा अंग्रेजी है, तीसरा ऑप्शन यहाँ पर सही है। आठवीं अनुसूची में शामिल विदेशी भाषा कौन सी है? नेपाली है, तीसरा ऑप्शन यहाँ पर सही है। आगे क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मलयालम किस राज्य भाषा की राजधानी है? मलयालम किस राज्य भाषा की राजधानी है? तो यहाँ पर केरल, ऑप्शन नंबर दूसरा, तीसरा ऑप्शन इसका सही आंसर है केरल। सरकारी कामकाज में कौन से अंकों का उपयोग किया गया है? तो हिंदी अंक का उपयोग किया गया है, पहला ऑप्शन यहाँ पर सही है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में दिया गया है हमारा, हिंदी प्रचार प्रसार के माध्यम क्या है? हिंदी प्रचार प्रसार के माध्यम है राज्यभाषा विभाग, हिंदी पत्र पत्रिकाएं, हिंदी फिल्म। चौथा ऑप्शन यहाँ पर सही है। हिंदी भाषा का प्रारंभ कब से माना जाता है? एक हज़ार ईसा पूर्व से माना जाता है। तीसरा ऑप्शन यहाँ पर सही है। नेक्स्ट है, विश्व हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? दस जनवरी को मनाया जाता है। तीसरा ऑप्शन यहाँ पर सही है। किस देश के बहुसंख्यक लोगों की भाषा आ, कल, किस देश के बहुसंख्यक लोगों की भाषा कहलाती है? राज सॉरी राजभाषा कहलाती है। क्या है? राजभाषा। पहला ऑप्शन यहाँ पर सही है। क्या कहते हैं उसे? राजभाषा कहते हैं। तो आपने राष्ट्रभाषा लगाया हुआ गलत है, राजभाषा कहते हैं। पहला ऑप्शन सही है। अंतर्राष्ट्रीय हिंदी विश्वविद्यालय कहाँ पर स्थित है? अंतर्राष्ट्रीय हिंदी विश्वविद्यालय वर्धा में स्थित है। चौथा ऑप्शन यहाँ पर सही है। नेक्स्ट है, हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? तो यहाँ पर देखिए दस जनवरी है। विश्व हिंदी दिवस या हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? तो दस जनवरी ही लगाएंगे आप। यहाँ पर दस जनवरी पहला ऑप्शन यहाँ पर सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा दिया गया है, इनमें से हिंदी का प्रथम प्रचारक कौन से हैं? तो इनमें से हिंदी के प्रथम प्रचारक हैं महावीर स्वामी दयानंद सरस्वती हैं। कौन है? इनमें से हिंदी के प्रथम प्रचारक प्रचारक कौन है? स्वामी दयानंद सरस्वती। तीसरा ऑप्शन यहाँ पर सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा दिया गया है कि राज्य भाषा के प्रति सरकार की कर्तव्यों एवं दायित्वों का उल्लेख किस अनुच्छेद में है? तो तीन सौ तिरालीस में है। पहला ऑप्शन यहाँ पर सही है।
नेक्स्ट है, दक्षिण भारत हिंदी प्रचार की स्थापना किसने की थी? दक्षिण भारत हिंदी प्रचार की स्थापना महात्मा गांधी ने की थी। तीसरा ऑप्शन यहाँ पर सही है। संविधान के किस भाग में राजभाषा का उल्लेख किया गया है? सत्रह में। पहला ऑप्शन यहाँ पर सही है। राजभाषा आयोग का गठन कब हुआ था? 1955 में हुआ था। पहला ऑप्शन यहाँ पर सही है। परिनिष्ठित भाषा का दूसरा नाम क्या है? परिनिष्ठित भाषा का दूसरा नाम क्या है? उसे हम मानक भाषा कहते हैं। पहला ऑप्शन यहाँ पर सही है। <coughs> सॉरी, हाँ, संविधान की आठवीं अनुसूची में अभी कुल कितनी भाषाओं का सम्मिलित किया गया है? बाईस भाषाओं का समयोग उसमें सम्मिलित किया गया है। एक वस्तु की बिक्री बढ़ाने का सर्वोच्च माध्यम क्या है? मेला भी है, प्रदर्शनी है, विज्ञापन है। तो इसमें से क्या होगा? तीसरा ऑप्शन विज्ञापन है। एक वस्तु की बिक्री बढ़ाने के लिए हमें उसका विज्ञापन यानी एडवर्टाइजमेंट करना होगा, विज्ञापन देना होगा। तीसरा ऑप्शन यहाँ पर सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विज्ञापन लगना चाहिए। विज्ञापन जो है हमारा आकर्षक लगना चाहिए। क्या है? विज्ञापन हमारा आकर्षक लगना चाहिए लोगों को। दूसरा ऑप्शन यहाँ पर सही है। पर्दे या स्क्रीन के लिए लिखी गई कहानी क्या कहलाती है? पटकथा लेखन कहलाती है, यानी स्क्रीन प्ले कहलाती है। तीसरा ऑप्शन यहाँ पर सही है। सार्वजनिक सूचना किस शब्द से संबंधित है? विज्ञापन से संबंधित है। तो तीसरा ऑप्शन यहाँ पर सही है। आज हर क्षेत्र में विज्ञापन का महत्व बढ़ता जा रहा है। पहला ऑप्शन यहाँ पर सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विज्ञापन की भाषा होनी चाहिए, सरल होनी चाहिए, ज़्यादा कठिन भाषा नहीं होनी चाहिए, यानी कि ग्राहक को समझ में आए और जो उस पर्दे या ऐड को देखे, पोस्टर को देखे, उसे समझ में आना चाहिए, तो सरल होनी चाहिए। तीसरा ऑप्शन यहाँ पर सही है। भाषा के क्षेत्रीय रूप को क्या कहते हैं? बोली कहते हैं। स्पीक, चौथा ऑप्शन यहाँ पर सही है। पट पट कथा की मूल इकाई क्या है? पट कथा की मूल इकाई दृश्य है। चौथा ऑप्शन यहाँ पर सही है। महाभारत सीरियल का संवाद किसने किया था? राही मा, मासूम रजा ने किया था। राही मासूम रजा ने महाभारत सीरियल का संवाद किया था। पहला ऑप्शन यहाँ पर सही है। पट कथा के अंतर्गत किन विद्याओं का लेखन किया जा सकता है? तो यहाँ पर दिया गया है सभी, उपरोक्त में से सभी, धारावाहिक, फिल्म और डॉक्यूमेंट्री। चौथा ऑप्शन यहाँ पर उपरोक्त में से सभी। एक से अधिक भाषा का उपयोग करने वाला क्या कहलाता है? बहुभाषी कहलाता है। तीसरा ऑप्शन यहाँ पर सही है। विज्ञापन शब्द लैटिन भाषा के किस शब्द से उत्पन्न हुआ है? तो एडवर्टोर शब्द से उत्पन्न हुआ है। पहला ऑप्शन यहाँ पर सही है। विज्ञापन का महत्व क्या है? ग्राहकों के लिए, उत्पादकों के लिए, मध्यस्थों के लिए, यानी कि उपरोक्त में से सभी है। ग्राहकों के लिए भी विज्ञापन का महत्व है, उत्पादकों के लिए भी है और मध्यस्थों के लिए भी है, यानी कि चौथा ऑप्शन यहाँ पर सही लग रहा है, उपरोक्त में से सभी होगा।
एक चिकित्सकीय उपकरण के विज्ञापन के लिए सर्वश्रेष्ठ माध्यम क्या है? चिकित्सकीय पत्रिका है। तीसरा ऑप्शन यहाँ पर सही है। विज्ञापन हो सकता है दृश्य, श्रव्य, श्रव्य और दृश्य, तो उपरोक्त में से सभी भी लगा सकते हैं। यहाँ पर तीसरा भी लगाएंगे तो सही होगा, तो तीसरा ऑप्शन यहाँ पर सही है। विज्ञापन का उद्देश्य क्या है? नए उत्पाद की जानकारी उपलब्ध कराना, नए उत्पाद को बाजार में स्थान दिलाना, विद्यमान ग्राहकों को बनाए रखना। उपरोक्त में से सभी, चौथा ऑप्शन यहाँ पर सही है। विज्ञापन का सबसे तेजी से बढ़ने वाला माध्यम क्या है? इंटरनेट है। क्या है? इंटरनेट। तीसरा ऑप्शन यहाँ पर सही है। नेक्स्ट है, विज्ञापन का मूल उद्देश्य क्या है? विज्ञापन का मूल उद्देश्य है जानकारी देना, समझना और याद दिलाना। तो उपरोक्त में से सभी होगा, इसका राइट आंसर है। समाज व राष्ट्र के लिए विज्ञापन का महत्व क्या है? समाज व राष्ट्र के लिए विज्ञापन का महत्व है रोजगार साधन, सभ्यता का विकास, देश का आर्थिक विकास। उपरोक्त में से सभी, चौथा ऑप्शन यहाँ पर सही है। बाह्य विज्ञापन के प्रमुख साधनों में क्या क्या शामिल होते हैं? दीवार लेखन, पोस्टर तथा होर्डिंग, परिवहन विज्ञापन, उपरोक्त में से सभी शामिल होते हैं। हिंदी का वह रूप जिसका उपयोग यहाँ पर दिख नहीं रहा है, जिसका उपयोग स अर्धकारी, अर्ध सरकारी और गैर सरकारी कार्य कर, मतलब कार्यालयों में किया जाता है, उसे हम क्या कहते हैं? उसे हम कार्यालयी हिंदी कहते हैं। क्या कहते हैं? उसे हम कार्यालयी हिंदी कहते हैं। तीसरा ऑप्शन यहाँ पर सही है। चलिए आगे बढ़ते हैं। बीड़ी सिगरेट के निर्माता किस विज्ञापन का काम लेते हैं? बीड़ी सिगरेट के निर्माता किस विज्ञापन का काम लेते हैं? तो दीवार लेखन का काम लेते हैं। तीसरा ऑप्शन यहाँ पर सही लग रहा है। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान में राजभाषा हेतु निम्नलिखित किस शब्द का उपयोग हुआ है? भारतीय संविधान में राजभाषा हेतु निम्नलिखित किस शब्द का उपयोग किया है? ऑफिशियल लैंग्वेज का उपयोग हुआ है। चौथा ऑप्शन यहाँ पर सही है। भारतीय संविधान की किस अनुसूची में भाषाओं की सूची प्रदान की गई है? आठवीं अनुसूची में। रिपीट क्वेश्चन हो गया है। तो खड़ी बोली हिंदी का विकास किस भाषा से हुआ है? तो अपभ्रंश से हुआ है। चौथा भाषा, चौथा ऑप्शन यहाँ पर सही है। भारतीय न्यायालयों में आज भी कामकाज की भाषा कौन सी मानी जाती है? भारतीय न्यायालयों में आज भी कामकाज की भाषा कौन सी मानी जाती है? तो भारतीय न्यायालयों में आज भी कामकाज की भाषा अंग्रेजी मानी जाती है। दूसरा ऑप्शन यहाँ पर सही है। नेक्स्ट है, संविधान सभा में हिंदी को राजभाषा बनाने का प्रस्ताव किसने रखा था? गोपाल स्वामी अयंकर ने अयंगर ने रखा था। तीसरा ऑप्शन यहाँ पर सही है। इन्होंने संविधान में हिंदी को राजभाषा बनाने का प्रस्ताव रखा था।
नेक्स्ट है क्वेश्चन हमारा, पूर्वी हिंदी की बोलियों का विकास कैसे हुआ है? अर्धमागधी अपभ्रंश से हुआ है। किससे? अर्धमागधी अपभ्रंश से। दूसरा ऑप्शन यहाँ पर सही है। बारहवां क्या है, बारहवां विश्व हिंदी सम्मेलन कहाँ संपन्न हुआ था? बारहवां विश्व हिंदी सम्मेलन कहाँ पर संपन्न हुआ था? नाड़ी फिजी में हुआ था, फिजी देश के। चौथा ऑप्शन यहाँ पर सही थे। तो ये थे आपके संवैधानिक स्वरूप एवं भाषा विमर्श के नए क्षेत्र, माइनर पेपर हिंदी के आंसर की, B A fourth semester, M G K B और उससे Affiliated college ध्यान दें। वहाँ के छात्र जो हैं जिन्होंने अभी तक पेपर दिया है तो वो अपना आंसर मिला ले। तो धन्यवाद, नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं।